Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to current affairs logics. So आज के इस वीडियो में देखिए हम कवर करने वाले हैं 21 और 22 अप्रैल के इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस। और Daily Current Affairs के साथ साथ फ्रेंड्स हम कवर करेंगे इस वीडियो में Static GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी। तो वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखिएगा और लास्ट में फ्रेंड्स हम दो क्वेश्चन आप लोगों से पूछते हैं टेस्ट के और उनके आंसर आप करिएगा कमेंट बॉक्स में। तो चलिए फ्रेंड्स आज के सेशन को शुरू करते हैं और इस वीडियो का जो Pdf है वो आप लोगों को मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल से। टेलीग्राम चैनल को आप लोग डायरेक्ट भी सर्च कर सकते हैं टेलीग्राम पर Current Affairs Logics नाम से, और इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया है, वहाँ से भी आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकती हैं। तो आइए फ्रेंड्स आज के इस इम्पॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं आप एक मोटिवेशन कोट से। Every morning you have two choices, continue to sleep with your dreams और wake up and chase them. So हर एक मॉर्निंग देखिए आपके पास दो चॉइसेस होती है, या तो आप अपने ड्रीम्स के साथ में सोते रहें या उठे उनको चेज़ यानी उनको, अ, पूरा करने के पीछे दौड़ें। सो ये चॉइस आपके पास होती है कि आप क्या चाहते हैं, आप मेहनत करना चाहते हैं या फिर आप सिर्फ सपने ही देखना चाहते हैं। सो इसका डिसीज़न आपको लेना होता है, तो इसलिए अच्छे से सोच समझ के एक बेहतरीन डिसीज़न अपनी लाइफ के लिए लें। तो चलिए फ्रेंड्स सबसे पहले बात करेंगे आज के इम्पॉर्टेंट डे से। सो आज का इम्पॉर्टेंट डे है नेशनल सिविल सर्विसेज डे, जो कि मनाया जाता है 21 अप्रैल को। तो 21 अप्रैल को याद रखेंगे कौन सा दिन मनाते हैं, national civil services day celebrate करते हैं। इसका उद्देश्य है to acknowledge the work of officers engaged in several public service department in the country. So देश के कई सारे जो सार्वजनिक सेवा विभाग हैं उसमें जो भी ऑफिसर्स लगे हुए हैं, जो वो काम करते हैं, उनके काम को एक्नॉलेज करना यानी उनके कार्यों को स्वीकार करना जो है इस दिन का उद्देश्य है। ये दिन सेलिब्रेट हो रहा है 2006 से, 2006 से जो है ये मनाया जा रहा है national civil service day. Vallabh Bhai Patel ji की बात करते हैं। सो वल्लभ भाई पटेल जी referred to civil servants as a steel frame of India. तो वल्लभ भाई पटेल जी ने जितने भी सिविल सर्वेंट्स हैं उनको क्या कहा, स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया कहा। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि किसने सिविल सर्वेंट्स को स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया का जो है वो कहा है, तो ये किसने कहा है, वल्लभ भाई पटेल जी ने। तो ये फ्रेंड्स आप लोग याद रखें। नेक्स्ट का नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डे है अर्थ डे।
जो कि मनाते हैं 22 अप्रैल को। 22 अप्रैल को मनाया जाता है देखिए अर्थ डे। इस दिन को मनाने के पीछे का मेन उद्देश्य है to increase public awareness of the detrimental effect that plastic pollution has on both human and environmental health. कि प्लास्टिक पोल्यूशन जो है उसका ह्यूमन यानी मानव और हमारे एनवायरनमेंट दोनों पर कितना हानिकारक प्रभाव पड़ रहा है उसके बारे में सार्वजनिक जागरूकता बढ़ाना इसका उद्देश्य है। 2024 की इसकी क्या थीम रही है? प्लैनेट वर्सेस प्लास्टिक्स जो है वो इसकी इस बार की थीम है। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट डे हैं, काफ़ी अच्छे हैं और ये एग्ज़ाम में भी कई बार जो है इसके बारे में पूछा जाता है। सो चलिए फ्रेंड्स अब बात करेंगे आज के पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। सो आज का देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in April 2024 India has delivered the first batch of BrahMos supersonic missile to which country. So भी अभी हाल ही में अप्रैल 2024 में भारत ने किस देश को ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइलों की पहली जो, पहला जो बैच है वो उनको सौंपा है, उनको डिलीवर किया है। सो फर्स्ट बैच जो है वो डिलीवर किया गया है फिलीपींस देश में। और कौन सी मिसाइल है? ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल। इस मिसाइल के बारे में थोड़ा सा बात करें तो ब्रह्मोस एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड जो कि एक इंडिया रशियन जॉइंट वेंचर है, ये सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को प्रोड्यूस करता है। ये जो मिसाइल है ना फ्रेंड्स, इन मिसाइल्स को सबमरीन, शिप्स, एयरक्राफ्ट या फिर लैंड यानी इनको, अ, पन, इन पनडुब्बियों को, अ, सबमरीन से, इन मिसाइलों को सबमरीन से, पनडुब्बियों से, जहाज़ से, विमान से या किसी भी प्लेटफॉर्म से लॉन्च किया जा सकता है। ये इनकी एक स्पेशल, इनकी एक खास बात है। और इन मिसाइल्स को जो है वो ब्रह्मोस एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड ने जो है इनको डेवलप किया है। सो फर्स्ट बैच किस देश को भेजा गया है? याद रखेंगे फिलीपींस देश को। नेक्स्ट बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, where was a new species of clouded tiger cat named, और इसको नाम क्या दिया है? लेपर्डस पार्डिनॉइड्स फाउंड रिसेंटली। सो अभी हाल ही में क्लाउडेड टाइगर बिल्ली की एक नई प्रजाति जिसका नाम लेपर्डस पार्डिनॉइड्स है, कहाँ पर ये पाई गई है? तो अभी हाल ही में ये पाई गई है ब्राज़ील्स रेन फॉरेस्ट में जो है ये देखी गई है। इसको नाम जो दिया है इसका नाम ज़रूर याद रखेंगे। That cat may be small but it is significant for biodiversity and conservation. ये जो, अ, क्लाउडेड टाइगर कैट नाम की जो बिल्ली है ये छोटी हो सकती है, लेकिन ये हमारी बायोडाइवर्सिटी यानी जो जैव विविधता है और संरक्षण है उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ब्राज़ील की बात करें, कैपिटल है ब्रासीलिया, करेंसी है ब्राज़ीलियन रियल, और यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? लुइस इनाकियो लुला डिसिल्वा जो है यहाँ के प्रेसिडेंट हैं।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है friends, which country become became the thirty eight country to join the Artemis Accords? So very important question, इसको अच्छे से मार्क करिएगा। कौन सा देश है जो कि आर्टेमिस समझौते में शामिल होने वाला अड़तीसवां देश बन गया है? सो, कौन सी कंट्री है? स्वीडन है जो कि थर्टी एट कंट्री बनी है जिसने आर्टेमिस अकॉर्ड्स को ज्वाइन किया है। The Artemis Accords are set of principles for cooperation in space exploration and the use of the moon, Mars, comet and asteroid for peaceful purpose. So अगर आर्टेमिस अकॉर्ड्स की बात करें तो ये अंतरिक्ष अन्वेषण और शांतिपूर्ण उद्देश्यों के लिए चंद्रमा, मंगल, धूमकेतु, क्षुद्रग्रहों के उपयोग में सहयोग के लिए सिद्धांतों का जो है एक समूह है। सो ये इसके बारे में याद रखिएगा। अच्छा, अगर हम बात ये करें क्या इंडिया भी आर्टेमिस अकॉर्ड्स में है, तो इंडिया जो है वो ट्वेंटी सेवेंथ कंट्री थी जिसने साइन किया था आर्टेमिस अकॉर्ड्स को। तो आर्टेमिस अकॉर्ड को साइन करने वाली इंडिया कौन सी कंट्री बनी थी? ट्वेंटी सेवेंथ कंट्री। और अब बात करें कि आर्टेमिस अकॉर्ड्स जो है ये साइन कब किया गया था, सो इसके बात करें तो थर्टीन अक्टूबर 2020 को जो है फ्रेंड्स इस समझौते या इसको साइन किया गया था, ठीक है। तो इसकी शुरुआत जो हुई थी वो 2020 से हुई थी। नेक्स्ट हम क्वेश्चन की बात करते हैं, where was the indigenous technology cruise missile flight test conducted by DRDO recently? So हाल ही में देखिए डीआरडीओ द्वारा स्वदेशी तकनीक क्रूज मिसाइल का उड़ान परीक्षण कहाँ पर किया गया है? तो इसका फ्रेंड जो उड़ान परीक्षण है देखिए ये किया गया है चांदीपुर उड़ीसा कोस्ट पे जो है वो इसका परीक्षण किया, और किसने किया है ये भी पूछ सकते हैं। तो इसका जो परीक्षण है वो किया है डीआरडीओ ने। The missile was test fired from the integrated test range जो कि चांदीपुर, जो कोस्ट ऑफ उड़ीसा है वहाँ पे चांदीपुर है जहाँ से इसका परीक्षण किया गया है। The flight of the missile was also monitored from the S U thirty M K I aircraft of the Indian Air Force. तो हमारे इंडियन एयरफोर्स का एक स्पेसक्राफ्ट है S U thirty M K I, तो उस स्पेसक्राफ्ट से जो है इस, इस मिसाइल का जो, जो परीक्षण किया है इसको मॉनिटर जो है किया गया है। डीआरडीओ की बात करें, डीआरडीओ का पूरा नाम है defence research and development organisation. DRDO की स्थापना हुई थी 1958 में, हेडक्वार्टर डीआरडीओ का न्यू दिल्ली में है और इसके प्रेसिडेंट हैं समीर वी कामत।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Indian state top in electronic goods export with a record 9.56 billion dollar in 2023-24? पिछले अगर हम पूरे फिस्कल ईयर की बात करें, 2023-24 की बात करें, सो रिकॉर्ड 9.56 बिलियन डॉलर के साथ इलेक्ट्रॉनिक सामान निर्यात में कौन सा भारतीय राज्य जो है शीर्ष पर रहा, जिसने सबसे ज़्यादा जो है इलेक्ट्रॉनिक सामान को एक्सपोर्ट किया है? तो उसमें सबसे टॉप पर रहा है तमिलनाडु स्टेट। तमिलनाडु के बाद इसमें सेकंड नंबर पे कौन सा स्टेट रहा है? कर्नाटक, जिसका अगर हम बात करें एक्सपोर्ट या कितना निर्यात किया है उसने 4.62 बिलियन डॉलर का। लेकिन हमें फर्स्ट नंबर वाला स्टेट याद रखना है तमिलनाडु। बात करते हैं तमिलनाडु स्टेट की, तो तमिलनाडु स्टेट की फॉर्मेशन हुई फर्स्ट ऑफ नवंबर 1956 को। कैपिटल है चेन्नई, सीएम है एम के स्टालिन, गवर्नर है आर एन रवि। राज्यसभा की सीटें हैं 18, लोकसभा सीट्स हैं 39, असेंबली सीट्स हैं यहाँ पे 234। इंपॉर्टेंट यहाँ के नेशनल पार्क हैं Mudumalai, Mukurthi national park, Indira Gandhi national park, Guindy national park and gulf of Mannar marine national park. अब बात करेंगे तमिलनाडु से कुछ और करंट अफेयर्स न्यूज़ के बारे में। तो चलिए कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ को रिवाइज कर लेते हैं। सो तमिलनाडु सरकार ने पुधुमई पेन स्कीम शुरू करी थी और ये शुरू करी गई थी गर्ल्स स्टूडेंट्स के लिए। तमिलनाडु इंडिया की जो पहली एम्बुलेंस थी स्ट्रीट एनिमल्स के लिए, देखिए ये शुरू की थी तमिलनाडु स्टेट ने ही। नेक्स्ट फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहेगी, तमिलनाडु सरकार ने अभी रिसेंटली नीन, अ, नीनिंगल नलम्बा स्कीम शुरू करी थी। प्रोजेक्ट नीलगिरी तहर जो है यहाँ पे लॉन्च किया गया था। इसके अलावा फ्रेंड्स तमिलनाडु की पुलिस ने लॉन्च की थी एक स्कीम, जो महिलाएँ नाइट में ट्रैवल करती हैं अकेले, उनके लिए जो है एक स्कीम यहाँ पे शुरू करी गई थी। फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी प्रोग्राम जो है यहाँ पे शुरू किया था। इसके अलावा शिवास नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन शुरू करी थी। शिवास का पूरा नाम है sanitation workers health welfare and safety. तो इस एप्लीकेशन को भी किसने शुरू किया था? तमिलनाडु गवर्नमेंट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, 3 new archaeological sites have been discovered in which state? किस राज्य में अभी 3 नए पुरातात्विक स्थल जो हैं वो खोजे गए हैं? तो 3 नई आर्कियोलॉजिकल साइट्स जो हैं वो खोजी गई हैं तेलंगाना स्टेट में। सो एक आर्कियोलॉजिस्ट की टीम है जिन्होंने तेलंगाना के मुलुगु, अ, मुलुगु डिस्ट्रिक्ट है देखिए, मुलुगु डिस्ट्रिक्ट है, मुलुगु डिस्ट्रिक्ट के एस एस तडवई मंडल में बंडाला विलेज है, उसी के पास एक जगह है ओरगुट्टू, वहाँ पे unique iron age megalithic site जो है खोजी खोजी है। तो पूरी आर्कियोलॉजिस्ट की एक टीम थी जिन्होंने इसको डिस्कवर किया है। कौन सी स्टेट की बात हुई है यहाँ पे? तेलंगाना की। तेलंगाना की बात करें तो तेलंगाना की स्थापना हुई थी 2 जून 2014 को। कैपिटल है हैदराबाद, चीफ मिनिस्टर है रेवंत रेड्डी और फ्रेंड्स डेप्यूटी सीएम है यहाँ के मल्लू भट्टी विक्रमार्का। तेलंगाना असेंबली के स्पीकर कौन है? गड्डम प्रसाद कुमार। तेलंगाना से अब मैं आपको कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ को देखिए थोड़ा सा रिवाइज़ करा देती हूँ। तो तेलंगाना सरकार ने अपने यहाँ पे अभी शुरू करी थी इंदिरम्मा हाउसिंग स्कीम, यहाँ पे स्टार्ट की गई थी। इसके अलावा यहाँ पे महालक्ष्मी स्कीम शुरू करी थी जिसमें महिलाओं, गर्ल्स और ट्रांसजेंडर पर्सन्स को फ्री ट्रैवल जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा। तेलंगाना का जो पहला इंश्योर्ड विलेज बना उसका नाम है मुखरा विलेज। तेलंगाना गवर्नमेंट ने कूल रूफ पॉलिसी को शुरू किया था गर्मी से निजात पाने के लिए या उससे लड़ने के लिए। एक हेल्थ प्रोग्राम शुरू किया था यहाँ पे आरोग्य महिला नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, senior IPS officer Nalin Prabhat has been appointed as a director general of which of the following. So Nalin Nalin Prabhat की बात करें सो ये अभी आ, किसके रहे महानिदेशक इनको नियुक्त किया गया है? तो ये अपॉइंट हुए हैं NSG national security guard के डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं? नलिन प्रभात। नलिन प्रभात 1992 बैच के आईपीएस ऑफिसर हैं आंध्र प्रदेश काडर से। बात करें यहाँ पे नेशनल सिक्योरिटी गार्ड की तो इसकी स्थापना हुई थी 16 अक्टूबर 1984 को और हेडक्वार्टर यहाँ का है न्यू दिल्ली में। कुछ और अपॉइंटमेंट्स की बात करेंगे डिफेंस सेक्टर में देखिए तो अभी नेवल स्टाफ के जो नेक्स्ट चीफ बनेंगे उनका नाम है दिनेश कुमार त्रिपाठी। सीबीआई में जॉइंट डायरेक्टर बने अनुराग कुमार। एसपीजी के इंस्पेक्टर जनरल बने हैं Lav Kumar. National investigation agency के डायरेक्टर जनरल बने हैं Sadanand Vasant Date. Bureau of police research and development के डायरेक्टर जनरल बने Rajiv Kumar Sharma. National disaster response force के डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं? पीयूष आनंद। सो फ्रेंड्स कोशिश करें देखिए आप लोग भी क्वेश्चन से कुछ ना कुछ रिवाइज करने की, देखिए ज़्यादा रिवाइज करेंगे सो Current Affairs को आप बहुत इजीली कवर अप कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब बात करेंगे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। Ajit Kumar K K has been appointed as a M D and C O which bank for three years. So Ajit Kumar के को के के को तीन साल के लिए देखिए किस बैंक का एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है।
तो इन्हें अपॉइंट किया है धनलक्ष्मी बैंक के बने हैं ये न्यू एमडी और सीईओ। क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकते थे कि धनलक्ष्मी बैंक के एमडी सीईओ कौन अपॉइंट हुए हैं? अजीत कुमार के के। धनलक्ष्मी बैंक जो है इसकी स्थापना हुई थी 14 नवंबर 1927 को। हेडक्वार्टर है इसका थ्रीसुर केरला में। Next question, which Indian women's hockey team player won the Asunta Lakra award? किस भारतीय महिला हॉकी टीम के खिलाड़ी ने असुंता लाकड़ा पुरस्कार जीता है? तो ये अवार्ड जीता है किसने? दीपिका सोरेंग ने। दीपिका सोरेंग ने अपना डेब्यू शुरू किया था वुमेन्स जूनियर एशिया कप में। उन्होंने देखिए जो महिला जूनियर एशिया कप है उसमें देखिए उन्होंने अपना डेब्यू किया और उन्होंने सिक्स मैचेस में सात गोल करके इंडियन टीम को गोल्ड मेडल जिताने में उन्होंने उनकी भी एक कंट्रीब्यूशन रहा है या उन्होंने मदद की है। Next question, who has been honoured with an international fellowship by the prestigious Engineering Academy of Japan? So अभी हाल ही में जापान की प्रतिष्ठित इंजीनियरिंग एकेडमी के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय फेलोशिप से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये ऑनर दिया गया है किसे? कौशिक राजशेखर जो है उन्हें सम्मान दिया गया है इंजीनियरिंग एकेडमी ऑफ जापान के द्वारा उनको इंटरनेशनल फेलोशिप से जो है सम्मानित किया गया है। कौशिक राजशेखर की बात करें तो ये प्रोफेसर हैं university of Houston school and college of engineer में। ये जो ऑनर उनको दिया है ये ऑनर रिकॉग्नाइज करता है उनके आउटस्टैंडिंग कॉन्ट्रीब्यूशंस को to the field of power conversion and electrification of transportation. So power conversion यानी बिजली रूपांतरण और परिवहन के विद्युतीकरण के क्षेत्र में जो उनका उत्कृष्ट योगदान है उसी योगदान को ये ऑनर रिकॉग्नाइज करता है या उसको ये मान्यता देता है। अब देखिए अवार्ड्स की बात आई है तो चलिए कुछ और इम्पोर्टेंट अवार्ड्स को रिवाइज करते हैं। Prestigious PV Narasimha Rao memorial award ये किसने जीता है? तो ये अवार्ड मिला है रतन टाटा जी को। चमेली देवी जैन जर्नलिज्म अवार्ड मिला है ग्रीष्मा कुठर एंड रितिका चोपड़ा को। रेसमस प्राइज 2024 से सम्मानित किया है अमिताभ घोष को। Measles and rubella champion award ये अवार्ड मिला है इंडिया को। नेशनल यूथ पार्लियामेंट फेस्टिवल 2024 में पहला प्राइज जीता यातिन भास्कर दुग्गल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, who honoured with the prestigious Lata Dinanath Mangeshkar award? So prestigious Lata Dinanath Mangeshkar पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो ये ऑनर किसे दिया गया है? अमिताभ बच्चन। तो इन्हें सम्मानित किया गया है लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड से। ये प्रेस्टिजियस अवार्ड जो है ये हमारे नेशन और सोसाइटी के लिए जो लोग एक्सेप्शनल कंट्रीब्यूशन देते हैं, जो असाधारण योगदान देने वाले व्यक्ति हैं, उनको ये सम्मान देता है।
लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड जो है इसकी शुरुआत कब से हुई थी? 2022 से जो है 2022 में इसकी शुरुआत हुई थी। लेजेंडरी लता मंगेशकर जी के ऑनर में जो है इस अवार्ड को शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many total medals did India get in the thirteenth European girls mathematical olympiad 2024? तेरहवें यूरोपियन गर्ल्स मैथमेटिकल ओलंपियाड 2024 में भारत को कुल कितने पदक मिले? तो इंडिया को देखिए इसमें टोटल पदक कितने मिले हैं? चार, जिसमें से अगर हम बात करते हैं तो दो देखिए सिल्वर मेडल हैं और दो हैं ब्रॉन्ज मेडल, तो टोटल हो गए चार। ये जो ओलंपियाड था ये कहाँ पे हुआ था? तो जॉर्जिया में जो है इसको आयोजित किया गया था। अब देखिए मेडल्स चार जीते हैं तो किस किस ने जीते हैं इनके नाम हम देख लेते हैं। सिल्वर मेडल की बात करते हैं तो हरियाणा की गुंजन अग्रवाल और केरला की संजना फिलियो चाको, इन्होंने दोनों ने जीता है सिल्वर मेडल। ब्रॉन्ज मेडल की बात करेंगे तो देखिए हरियाणा की लारिसा और महाराष्ट्र की साई विठल पाटिल, इन दोनों ने कौन सा मेडल जीता है? Bronze medal. तो टोटल इंडिया ने कितने पदक जीते हैं इस चैंपियनशिप या इस ओलंपियाड में? चार मेडल्स। सो फ्रेंड्स यहाँ देखिए हमारे Current Affairs के क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स Static GK के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है देखिए, the first planet which was discovered using a telescope is. So दूरबीन का उपयोग करके खोजा गया पहला ग्रह कौन सा है? सो, सबसे पहला ग्रह जिसको दूरबीन से खोजा था उसका नाम क्या है? Uranus. So Uranus is visible to the naked eye, but इसको पहले रिकग्नाइज नहीं किया गया था एज अ प्लैनेट। तो उसके बाद देखिए इसको टेलीस्कोप के द्वारा ये आइडेंटिफाई हुआ ये प्लैनेट। तो दूरबीन का उपयोग करके जो पहला प्लैनेट खोजा गया था वो कौन सा था? यूरेनस। नेक्स्ट देखिए, which wildlife sanctuary is also called mini Kaziranga? किस वन्यजीव अभ्यारण्य को मिनी काजीरंगा भी कहा जाता है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर है पोबिटियोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है इसे मिनी काजीरंगा भी कहा जाता है। Next question, which state is the largest producer of gypsum in India? Bharat में जिप्सम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा जिप्सम का जो उत्पादन है वो होता है कहाँ पे? राजस्थान में। नेक्स्ट है Rudraprayag is situated at the confluence of which rivers? Rudraprayag किन नदियों के संगम पर स्थित है? तो ये है मंदाकिनी एंड अलकनंदा नदियों के संगम पर है रुद्रप्रयाग।
Next, which city is called garden city? तो किस शहर को गार्डन सिटी कहा जाता है? The right answer is Bangalore को फ्रेंड्स गार्डन सिटी के नाम से भी जाना जाता है। सो, यहाँ देखिए हमारे Static GK के क्वेश्चंस भी पूरे हो गए। अब हम देखिए लास्ट हमने सैटरडे जो हमने कवर करे थे क्वेश्चंस वीडियो में, उनको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। कुछ बार बार देखिए हम लोग अच्छे से उन क्वेश्चंस को रिवाइज करेंगे तो हमारे Current Affairs और भी स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है, which country has become the first country in world to roll out the revolutionary new Men five C V vaccine against meningitis? तो ये जो टीका है इसको पेश करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? नाइजीरिया। नेक्स्ट है, वेयर did IRDA, IRDA ने जो है अपना एक ऑफिस ओपन किया है, और ये ऑफिस कहाँ पे ओपन किया है? गांधीनगर में। विच इंडियन एक्ट्रेस जिसको इंक्लूड किया गया है among the hundred most influential people in the world by Time magazine? तो दुनिया के सौ सबसे प्रभावशाली लोगों में किस भारतीय अभिनेत्री को शामिल किया गया है? आलिया भट्ट। सो अगर हम हंड्रेड मोस्ट इन्फ्लुएंशियल लिस्ट की बात करें तो टोटल आठ इंडियंस हैं जिसका नाम इस लिस्ट में शामिल किया गया। With which IIT has the AFMS partnered for better military health technology in difficult areas? तो उसके लिए AFMS ने किस IIT के साथ में पार्टनरशिप करी है? आईआईटी कानपुर। अगला क्वेश्चन है, Dalip Singh Majithia passed away recently at the age of 103, who was he? तो दलीप सिंह मजीठिया की बात करें तो ये कौन थे? इंडिया के ओल्डेस्ट एयरफोर्स पायलट थे जिनका हाल ही में निधन हो गया। रिसेंटली देखिए तिरंगी बर्फ़ी को जीआई टैग मिला है, it is related to which city? तो तिरंगी बर्फ़ी का संबंध कौन से शहर से है? वाराणसी से। क्लीन मैक्स ने जो है पार्टनरशिप करी है किस कंपनी के साथ मिलके to accelerate the adoption of renewable energy solutions across India? तो इसके लिए क्लीन मैक्स ने जो है पार्टनरशिप करी है किसके साथ? एप्पल के साथ। Who has been appointed as the new chief of naval staff? तो मैंने अभी आपको बताया था कि जो अगले चीफ बनेंगे नेवल स्टाफ के अपॉइंट होंगे दिनेश के त्रिपाठी। सो फ्रेंड्स, यहाँ हमारे देखिए सारे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। अब टेस्ट क्वेश्चंस की बात करते हैं जो कि हम Daily Current Affairs के सेशन में आपसे हमेशा पूछते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, the oldest mountains in India according to geographical history are. भौगोलिक इतिहास के अनुसार देखिए भारत में सबसे प्राचीन पर्वत जो है वो कौन सा है?
सेकंड क्वेश्चन देखिए, नेवली थर्मल पावर स्टेशन ये भारत के किस राज्य से संबंधित है? या सिंपल बात करें तो नेवली थर्मल पावर स्टेशन भारत के कौन से राज्य में लोकेटेड है? तो जल्दी से आप हमें इन दोनों क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। और फ्रेंड्स, आज का Daily Current Affairs का सेशन होता है यहाँ पे कंप्लीट। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल को कुछ भी कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं up to according to you, तो आप हमें यहाँ से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। ऐसे ही इंपॉर्टेंट सेशन में फिर आप लोगों से मिलेंगे। वीडियो आपकी, आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को फ्रेंड्स लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो आपका स्वागत है। प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching this video.